हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो एक नए ब्लॉग में आपका फिर से स्वागत है और आज मैं और मेरी बहन गए sadar bazaar market. तो आइए वहाँ का मैं व्यू दिखाती हूँ। और यहाँ पे स्टार्टिंग में हमें लटकनें मिल गई थी, जो कि थी फोर्टी रुपीज़ की पेयर थी। और जो ये हैवी वाली लटकन जो आप देख रहे हो, ये ब्राइडल लहंगे के लिए थी, तो वो थी वन फिफ्टी रुपीज़ की पेयर। वगैरह आप देख रहे हो, ये फोर्टी फोर्टी रुपीज़ के राउंड थे। मतलब इसमें थी थर्टी सिक्स मीटर और पड़ रही थी हमें वन रुपीज़ की, वन रुपीज़ फाइव पैसे की कुछ। और ये पर्स जो आप देख रहे हो, ये थे वन फिफ्टी रुपीज़ के, जो ऑलमोस्ट मार्केट में three hundred to four hundred मिल जाते हैं। और अभी जो है holi का सीज़न चल रहा है, तो holi की भरपूर आप शॉपिंग वहाँ से कर सकते हो। पिचकारी, कलर और बैलून्स वगैरह वहाँ पे रीज़नेबल रेट में मिलते हैं। क्योंकि मेरी बेटी ने ना पिछले साल ख़रीदा था, तो ना तो वो बलून ठीक निकले, और यहाँ पे जब हमने फरीदाबाद ख़रीदा तो बहुत ही ज़्यादा महंगे मिले, और मैं अब वहाँ से ख़रीद के लेके आई ना तो बहुत ही ज़्यादा सस्ते मिले। यहाँ पे जो आप ये प्रोडक्ट देख रहे हो, ये जिम का है, रैकेट वगैरह है, चिड़ी बल्ले जिन्हें कहते हैं। और यहाँ से मैं देख रही हूँ रस्सी, क्योंकि मेरी जो है रस्सी वो टूट गई है, तो अभी रस्सी कूद नहीं पा रही, तो इसलिए मेरे को रस्सी ख़रीदनी थी। तो मैंने यहाँ से रस्सी ख़रीदी, वो थी hundred, one hundred twenty rupees की। और रस्सी इतनी ज़्यादा बढ़िया थी ना कि उसने बोला कि जिम जो होती हैं, जिम वाले जो होते हैं वो वाले भी इसे यूज़ करते हैं, क्योंकि उसमें ना कहीं पे भी नोट नहीं बनी हुई थी, वो अलग ही डिज़ाइन की थी। तो ये जो किटे आप देख रहे ये वाली जो पर्स दोस्तों आप देख रहे हो, ये थे सेवेंटी फाइव रुपीज़ का एक पर्स था। और पर्स की क्वालिटी जो थी बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। हैंडल वाले भी पर्स थे और कलरफुल बहुत ही ज़्यादा सुंदर सुंदर थे। ये मास्क जो आप देख रहे हो बहुत ही ज़्यादा सुंदर सुंदर मास्क रखे हुए थे, एट एट रुपीज़ के, टेन टेन रुपीज़ के। और पर्सेस की क्वालिटी तो बहुत ही ज़्यादा वैरायटी थी। और हर जगह पे आपको छोटे पर्स और बड़े पर्स मिल जाएंगे। और चारों तरफ holi का ही सामान रखा हुआ था यहाँ पे। और जैसा कि आप देख ही रहे हो, ये जो किटे, ये किटे थी फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्टिंग होके वन फिफ्टी रुपीज़ तक की थी। कैसी भी वैरायटी में आप ले सकते हो यहाँ से। और अभी जो है स्कूल ओपन हो रहे हैं जैसे जैसे डिस्ट्रिक्ट वाइज, और अभी ऑलमोस्ट हर डिस्ट्रिक्ट में ओपन हो चुके हैं। तो बच्चे जैसे स्कूल जाएंगे तो उनको टिफ़िन और बोतल वगैरह और किट वगैरह की ज़रूरत होगी। तो इसलिए sadar bazaar में ना इनकी वैरायटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी अच्छी आई हुई है, क्योंकि जैसे ही बच्चा नया न्यू क्लास में जाता है तो उसको इस चीज़ की तो ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। और अभी क्या है कि तो लगभग लगभग दो साल हो चुके हैं बच्चों को स्कूल में गए हुए, और जो है ना उनकी जो किटें वगैरह हैं वो ख़राब हो चुकी हैं या उब चुकी हैं या कुछ भी हो चुका है तो बच्चों को ना नई नई चीज़ें चाहिए ही चाहिए। ये बोतल वगैरह आप देख रहे हो। यहाँ पे ना हमें एक मैगी का कप कप दिखा था और वो ना इतना ज़्यादा अच्छा था, वो एकदम एयर टाइट था और उसमें ना लगे हुए थे, स्पून वगैरह लगे हुए थे, उसी के साथ अटैच थे और इतना ज़्यादा अच्छा था ना और एयर टाइट था। और ये वाली जो आप डिब्बा देख रहे हो, ये मसाला दानी का होता है, ये वन ट्वेंटी रुपीज़ का था और इसके जो सारे प्लास्टिक के थे और बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे। तो हमें अभी ख़रीदना नहीं था, हम बस आपके लिए दिखा रहे हैं। और यहाँ पे ना एक चॉपर आया हुआ था, चॉपर नॉन इलेक्ट्रिक वाला था, जिसमें बिजली का कोई भी काम नहीं था। जैसे कोई होता है ना कि हमें बिजली का नहीं खरीदना। और इसके जो ब्लेड थे ना वो भी बहुत ही ज़्यादा थे, कम से भी कम पाँच या छः ब्लेड लगे हुए थे। और ना जैसे चॉपर होता है ना इलेक्ट्रिक वाला, ऊपर से पुश करने पर ही चलता, दबाने पर ही चलता है, वो ऐसे ही दबाने पर ही चल रहा था। पर जो इसकी वायर थी खींचने वाली नहीं थी, वो उसके अंदर ही राउंड हो रही थी। और ये पिचकारियाँ जो आप देख रहे हो, ये ब्लू वाली, और मैंने ना अपनी बेटी के लिए ख़रीदी। मैंने अपनी बेटी के, बेटियों के लिए, मेरी बहन की बेटी के लिए और मेरे एक ननद की बेटी है उसके लिए ख़रीदी और उनको ना बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। और वो बोल रही थी कि बहुत ही ज़्यादा <laughs> खुश हो गए बच्चे तो, और मेरे बच्चे तो ना आते ही देख के इतने ज़्यादा खुश हो गए कि आज तो मम्मी ने ना बहुत ही ज़्यादा मज़े कर दिए। और ये जो वाला जो पर्सेस जो आप देख रहे हो, ये थे दोस्तों, ये थोड़ा ना डिफेक्टिव थे, पर ये ना नाइन्टी रुपीज़ के दे रहे थे। ये वैसे ब्रांडेड थे, ओरिजिनल थे, पर वो क्या हो जाता है ना, शोरूम पे रखे रखे ना ख़राब हो जाते हैं, तो इसलिए वो थोड़े से होलसेल में निकाल रहे थे। और ये वाले जो ब्लाउजेस देख रहे हैं, ये हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्टिंग थे और बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे। और यहाँ से ख़रीदा मैंने लोग, क्योंकि मेरे हस्बैंड की शॉप है ना, तो उसमें थोड़ा सा हैवी वाला लॉक चाहिए था उन्हें अभी, तो मैं गई हुई थी तो उन्होंने बोला कि लॉक खरीद लाओ, तो मैंने यहाँ से ना फोर लॉक वाला ख़रीदा, जिसमें ना चार कट लगे हुए थे और बहुत ही ज़्यादा हैवी वाला था। और वहाँ पे मेरे को पड़ा वन फिफ्टी रुपीज़ का, और वैसे वो रेट वहाँ पे बोल रहे थे थ्री फिफ्टी या थ्री एटी का, तो थोड़ी सी बार्गेनिंग करनी पड़ी क्योंकि ये ना मार्केट इन चीज़ों के लिए नहीं है, पर ऑलमोस्ट सारी की सारी चीज़ें यहीं से मिल जाती हैं, किचन से रिलेटेड, cosmetic से रिलेटेड, फर्नीचर वगैरह सब चीज़ें। ये जो आप देख रहे हो फ्रेंड्स, ये हैं अंगूठियाँ हैं, ये दस दस रुपए की हैं, किसी भी टाइप की आप ले लो, यहाँ से छः कम से कम देंगे, नहीं तो ट्वेल्व ही देते हैं। पर आप रिक्वेस्ट करोगे ना तो सिक्स तो लेनी ही पड़ेंगी, सिक्सटी रुपीज़ की हाफ़ तो करेंगे ही करेंगे। पर जो क्वालिटी थी वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी और बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी। और ये पिचकारियाँ जो आप देख रहे हो, पिचकारियों की holi की तो धूम मची है। किसी भी टाइप की ले लो, गन टाइप की ले लो, जैसे कुछ बच्चों को शौक़ होता है शूटिंग वगैरह का होता है या फिर गन वगैरह का शौक़ होता है, छोटे बच्चों को तो, लड़कों को तो खासकर होता है कि कोई यूनिक सी चीज़ हो। और तो <laughs> मैं मैं ना अपनी बहन के बेटे के लिए सोच रही थी, पर वो ना बड़ा हो गया, वो अभी मना कर रहा था कि मौसी अभी नहीं चाहिए मुझे। तो चलिए और देखिए कि कैसा था हमारा सफ़र, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया। देखिए मैं क्या क्या लेके आई हूँ, ये मैं चेरी लेके आई हूँ जूस में डालने के लिए, ये बच्चों के लिए मैक्रोनी, ये पास्ता और ये पोहा और ये एक पिचकारी छवि की और ये बलून holi के लिए, ये एक और बलून का पैकेट, ये एक श्रुति की और एक परी की पिचकारी और ये इनकी गोंद। तो मैं ये सारा सामान लेके आई हूँ सदर से और एक लेके आई हूँ अपने लिए ये रस्सी कूदने के लिए। तो
देखिए दोस्तों, मम्मी चिकड़ी डाल रही है बाबू के।
खिचड़ी नहीं है, खिचड़ी है यार।
आज मम्मी ने कोई सी भी सब्ज़ी नहीं डाली,
ना बेटा, आज दिल नहीं कर रहा था वैसे डालने का।
पर तभी भी अच्छी खुशबू आ रही है।
खुशबू तो जायकेदार है इसमें से।
वाह क्या मस्त येलो येलो कवर आया, कलर कवर आया है।
चलो इसमें दूध और डाल दूँ,
डाल दो, ठंडा है।
गरम है ना खिचड़ी तो।
दे आई तू खा के आई है ऊपर से।
लगाओ तुक्का लगाओ।
माँ
पागल है यार।
दो बूंद खाई थी।
दो बूंद, दो बूंद खा के मेरे पटके की।
चल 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 ले बाबूती दे दे वहाँ बस।
बाबू के खावा है, बाबू के खावा है।
खिचड़ी खाऊं बेटा।
अच्छा बताओ कैसी है खा के?
बाबू कैसी है?
हम्म।
स्वाद है घनी।
मन को तो मतलब पेटे लग गए हैं।
<laughs> लपेटे खा लो फिर पा, पापा के ले जाना।
बाबू मोतीचूर के लड्डू कैसे थे?
जमा एक नंबर के थे।
हम्म मजा आ गया आज तो। ठीक।
दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें।